हेलो गुड इविनिंग अब्रीबडी आज हम लोग एक इंपॉटेंट ही मतलग जो टॉपिक लिये हुए हैं जिसको हम लोग देखेंगे इस रिफरैक्शन एट इस फेरिकल सरफेश तो एक्ट्वली हम लोग लेंस के फर्मूला को डिराइव होने का प्रिपरेशन हो रहा है इसी फर्मूला के सहारे हम लोग लेंस का भी फर्मूला निकालेंगे क्योंकि लेंस भी दो एस्फेरिकल सरफेश का कब्विनेशन है तो देखिए इसमें क्या है ये एक पॉइंट अब्जेक्ट ओ लिया गया है यहां से एक रे लिया गया है जो पॉइंट ए पर ये एस्फेरिकल सरफेश पर गिरता है इस एस्फेरिकल सरफेश का सेंटर सी है तो वहाँ से उस point यह पर अगर dotted line खीचेंगे तो वो normal हो जाएगा जो आप लोग जानते ही है तो यह हो गया angle eye और चुकि यह मानली यह glass है यह air या vacuum है यानि n2 is greater than n1 so reflected ray जो है normal की और जुक जाएगा उधर नहीं जाएगा या नहीं भागेगा बलकि normal की और जुक के मानली यह principle axis पर eye पर काटता है यानि ओ का image eye पर बनेगा वो जो object हम एक point object लिये हैं उसका एक point image बनेगा eye पर अच्छा अब देखिए बहुत सारे angle इसमें दिये हुए हैं तो इस सब एंगल को alpha, beta, gamma मानिये हूँ तो eye और eye और eye हाँ एक बात हमने पहले ही कह दिया है कि हम लोग का mirror और lens का formula जो होता है वो सारा paraxial ray के लिए valid है paraxial ray का मतलब हुआ कि यहां यहां center पर रे करीब करीब गिरना चाहिए तो लेकिन यहां असपष्ट करने के लिए थोड़ा दूर मता की photo clear होके समझें लेकिन आप यह समझ यह कि यह paraxial ray है paraxial ray होने का मतलब alpha, beta, gamma, eye और eye और eye और eye सारा का सारा angle छोटा होगा और जब छोटा होगा तो 10 alpha को हम approximately alpha, 10 beta approximately beta and 10 gamma को approximately gamma का सकते हैं और sign eye को approximately eye और sign eye को approximately eye का सकते हैं तो mathematical नियम आप पढ़ते हैं टिग्रोमेटी में तो अब देखिए तो हम लोग स्नेल सलाव लगाते हैं इस सरफेस पर reflection के लिए तो स्नेल सलाव कहता है और sign eye by sign eye is equal to n2 by n1 n2 यह है dense medium और यह है rare medium rare r तो sign eye को करीब करीब i लिख दीजिए r को करीब करीब r लिख दीजिए sign r को तो हो गया n1 i equal to n2 r यह मान लिजिए एक equation हम को मिला अच्छा अब देखिए यह i जो है वो alpha plus beta का मने होगा बरावर i बरावर होगा alpha plus beta क्यों यह तो आप जानते ही है यह triangle का वो external angle है इसलिए i will be sum of two internal angles यानि alpha and beta यह तो पहले भी हम लोग mirror from में भी देखे हैं उसी तरह से r क्या होगा तो देखिए beta is equal to r plus gamma इस triangle का यह beta external angle है तो beta equal to r plus gamma यानि r equal to beta minus gamma तो ही i और r को निकाल दीजिए और इसमें डाल दीजिए तो देखिए n1 alpha plus beta यहां से लेके n2 beta minus gamma और अब आप टिक्नोमेट्टी से value डालिए यह तो बता ही दियें कि alpha, beta, gamma, ir सब छोटा होगा तो आप am को principal axis पर perpendicular माउन सकते हैं तो alpha यानि 10 alpha का value लिखे तो am by mo देखिये लिखा हुआ है उसके बाद beta beta am by mc देखिये लिखा हुआ है equal to n2 n2 beta फिर am by mc जो यहां लिखे है माइनस गामा गामा am by mi am by mi देखिए सब में उपर में numerator में am है आप उसको cancel कर देजे हटा देजे तो जो बचेगा n1 by mo plus n1 by mc equal to n2 by mc minus n2 by mi वही लिखे है n2 by mc minus n2 by mi अब यह geometric relation आपने ले आया और अब आप sign convention योज कीजिए तो देखिए mo mo object distance minus u होगा और n1 बचे mc mc जो है radius of कर भेचर है लेकिन इससे right side में मेजर करते हैं इसलिए plus होगा r अच्छा equal to n2 by mc कहने का मतलग ही n2 by r और यहां है यह मैनस n2 by mi तो n2 by mi क्या है image distance भी है जो positive है क्योंकि दाइना side है इसलिए n2 by v अब इसी को rearrange करके आप लिख दीजिए n2 by v e n2 इढ़र आगा तो पलस हो जाएगा n2 by v minus n1 by u equal to e n1 by r को उस से ले जाए इसलिए n2 minus n1 by r यही आपका spherical surface का फर्मूला आ गया क्योंकि यह sign convention से treat क्या हुआ है इसलिए यह convex surface या concave surface सब में लागू होगा और object के हर position के लिए लागू होगा यह फर्मूला क्योंकि sign convention से treat कर दिया गया है इसलिए इसलिए टॉपिक किलियर हुआ अब उसके आगे है कि इसी में हम लोगों को magnification देखना है size घटेगा की बढ़ेगा object का magnification of extended object extended का मतलब कुछ size होना चाहिए इस type का point object लेके तो हम फर्मूला derive कर दिये लेकिन magnification of point का क्या image इस पॉइंटेन होगा तो पटेने चलेगा इसलिए extended object ले ले लिजिए एक्ठो है इतना वावा मान लिजिए कोई चीज रख दीजिए हाइट का और इसका इस point से एक रे लिजिए गा इस point से जो रे लिजिए गा अगर वो रे सी के सामने से जा रहा है तो तो perpendicular यह इस surface पर होगा यानि जाओट definition बिना विचलन का वो निकलेगा और मान लिजिए कि ओ एका image a dash o dash पर बनता है जैसे a से जो रे है वहाँ a dash मैंने उपर वाला और o से जो रे जाएगा वह o dash पर कहने का मतलब inverted image बन गया ठीक है बनने दीजिए जो image बनता है तो magnetication का definition है height of image divided by height of object height of image तो है h dash और height of object है h अब देखिए यह तो उसका definition दिया गया अब जुमेटी से देखिए यह triangle object बना के साथ जो है और image बना साथ जो है वह दोनों similar triangle है कैसे तो यह angle 90 वह भी angle 90 यह और यह अपूजिक भर्टिकल एंगल है इसलिए equal और रेस्ट हो गया यह angle equal to यह angle कहने का मतलब तीनों एंगल separately एक टेंगल का दूसरे टेंगल के बराबर है हलाकि टेंगल छोटा बारा है लेकिन एंगल सब का separately बराबर है इसलिए उसको कहते हैं similar triangle तो यह triangle है और टेंगल का property तो पहले भी बटाए है कि corresponding sides are proportional आप corresponding side को हम निकालते हैं इभी side है इभी side है है एच डास बाइच एच डास बाइच है एच डास उपर में लिए है उपर में लेंगे सी ओ डास बाइच सी ओ डास बाइच सी ओ डास बाइच कर दीजिए एम ओ डास माइनस एम सी क्योंकि एम ओ डास मालूम है एम सी मालूम है इसलिए ब्रेक किया जा रहा है डिवाइड़ बाइ सी ओ सी ओ में क्या लिखेंगे एम सी जो मालूम है रेडियस अब कर भेचार एन एम ओ जो जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो मालूम है अब उसका बहलू आप डाल दीजिए प्लस माइनस जो करके तो देखिए एच डास जो हो तो नीचे की ओर है वो म माइनस होगा एच उपर की ओर है प्लस होगा एक्वल टू एम ओ डास एम ओ डास क्या है भी है इमेज डिस्टेंस एम ओ डास इमेज डिस्टेंस इसलिए भी प्लस में है अच्छा और माइनस एम सी एम सी राइट साइड में है इसलिए प्लस है और आर के बराबर है हो देजिए डिवाइड़ बाइए एम सी माना आर वही हुआ एम ओ प्लस है लेकिन एम ओ जो है वो अब्जेक्ट डिस्टेंस है जो लेप्ट साइड में है इसलिए माइनस यू डियना पड़ेगा प्लस और उसका चिन जो मैनस यू मल्टिप्लाए होके मैनस यू हो जाएगा तो हमारा इस साइन को इस साइड अगर कर देंगे तो एच डास बटा एच हो जाएगा यानि एम बराबर एच डास बटा एच और इस साइड जो ही मैनस साइन को कि एच यू हो जाएगा आर मैनस भ रहेगा तो M बढ़ावर H डाइस बटा है H is equal to R minus V divided by R minus U अब इसमें से हमको R वगएर को हटा देना पड़ेगा तो इसी equation की मदद से आप यहां पर R को हटा सकते हैं और हटा देने के बाद फाइनली आपको मेगनिफिकेशन का मिलेगा M equal to H dash but H equal to N1 by N2 into V by U इसको भी याद रखिएगा और देख लीजिए कैसे डिराइब होता है तो मैं समझता हूँ कि यह दोनों चीज किलियर हो गया और अगर आप लोगों को पसंद है तिसे like कर दीजेगा अगर जो subscribe नहीं के हैं वो subscribe करके bell बजा दीजेगा ताकि वीडियो मेरा जाता रहेगा और आपका study continue रहेगा उसके साथ है अगर दूसरे को मदद करना चाहते है तो उसे भी आप WhatsApp वोगेरा के थुरू भेज दीजेगा ताकि उसको मदद मिलता रहे और उसका भी study कलता रहे सक्क्राइब अबर बजाएब करना चाहते हैं अपका आपका जैएबा ड़ता रहे अविए लाएग और जूसरे के लागर मेरा की मुएर।